हाँ जी, good evening and welcome to StudyIQ IAS। StudyIQ IAS के इस सेशन में आप सबका स्वागत है और आज हम एथिक्स का एक नया टॉपिक देखने वाले हैं। एक सक्सेस स्टोरी को, एक सक्सेसफुल स्ट्रेटजी को डिस्कस करने वाले हैं। हम देखेंगे कि अक्सर जिन वैल्यूज़ की हम बात करते हैं उन वैल्यूज़ को धरातल पर अगर आजमाया जाए या अपनाया जाए तो वो कैसी दिखती हैं और क्या उसके परिणाम या नतीजे हमें देखने को मिलते हैं, वो आज हम देखेंगे। So I welcome you all. हम सब जानते हैं दोस्तों कि भारत में red tapism, जिसे हम लाल फीता शाही भी कह देते हैं, हमारी सरकार की, हमारी गवर्नेंस सिस्टम की एक बहुत बड़ी समस्या है। और ये समस्या नई नहीं है, काफ़ी पुरानी है। ये समस्या हमें ब्रिटिशर्स से मिली है इनहेरिटेंस में। कई सारे इनिशिएटिव्स, कई सारे कदम समय-समय पर सरकारों के द्वारा उठाए गए हैं। खास करके अगर हम पिछले दो दशकों की बात करें, पिछले 20 वर्षों की बात करें, तो सरकारों के द्वारा कई सारे इनिशिएटिव लिए गए हैं। जैसे कि डिजिटलाइजेशन या डिजिटाइजेशन का प्रोग्राम चलाया गया है, बड़े लेवल पे चलाया गया है, पर सक्सेसफुल नहीं हुआ है। आपकी फाइल्स, आपकी जो भी यहाँ पर क्लियरेंस सर्टिफिकेट्स होते हैं, चाहे आपका किसी का बर्थ सर्टिफिकेट हो या फिर डेथ सर्टिफिकेट हो, कई कई दिनों तक, इनफैक्ट कई कई महीनों तक पड़े रहते हैं ऑफिसेज में, वहाँ की धूल फांकते रहते हैं। ऐसे कई सारे इंसिडेंसेस हमें देखने को मिलते हैं जहां पर कई सारे सक्सेसफुल बिजनेसमैन जो कि दूसरे देशों में अच्छा खासा बिजनेस चला रहे थे, उन्होंने भारत में आके बिजनेस करने की कोशिश की, लेकिन भारत में red tapism की वजह से उन्होंने महीनों ट्राई करने के बाद अपने बिजनेस प्लान्स को छोड़ दिया और वापस चले गए। ये एक बहुत बड़ी समस्या है और आज की डेट में हम जिस एग्जाम्पल को डिस्कस करने वाले हैं, उन्होंने इस सदियों पुरानी समस्या को 6 से 8 महीने के अंदर अंदर खत्म कर दिया, ऑलमोस्ट जीरो कर दिया। इस सक्सेस स्ट्रेटजी को आज हम समझेंगे और देखेंगे कि आखिर कौन से ऐसे इनिशिएटिव थे, कौन से ऐसे पॉइंट्स थे जिस पे काम करने की ज़रूरत एन आईएएस ऑफिसर को महसूस हुई और सक्सेसफुली इन्होंने बदलाव लेकर आया। So I welcome you all. मुझे उम्मीद है कि आप सब इस सेशन में जुड़ चुके होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन की। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आप मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपको सभी फाइल्स वगैरह मिल जाएंगी। जो भी यहाँ पे पीपीटीज होती हैं मेरे सेशंस की, वो आपको इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी। साथ ही में अगर आप मुझे डीएम करना चाहें तो इंस्टाग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं। ना दूसरी बात ये कि अगर आप यूपीएससी को लेकर तैयारी कर रहे हैं, सीरियस हैं, तो आप StudyIQ IAS का 9th foundation batch जो कि थर्टीएथ नवंबर से शुरू होने वाला है उसे ज्वाइन कर सकते हैं। चांद लाइव का ये कोड इस्तेमाल करने पर डिस्काउंटेड प्राइस पे आपको ये बैच मिल जाएगा।
चलिए बात करते हैं हमारे एथिक्स के सिलेबस की और देखते हैं कि आज का हमारा जो मुद्दा है वो एथिक्स के सिलेबस से, या फिर यूं कहें कि हमारा जो पॉलिटी का सिलेबस आता है उसमें भी गवर्नेंस का जो पार्ट है उससे किस तरह से इंपॉर्टेंस रखता है। साथ ही में ऐसे में भी कई कई बार इस तरह के टॉपिक्स आ जाते हैं, तो किस तरह से आज का हमारा ये जो एग्जाम्पल है या जो सक्सेस स्टोरी आपको मदद करेगी समझते हैं। एथिक्स में एक टॉपिक है that is probity in governance, which talks about concept of public governance, philosophical basis of governance and probity. इसी में आ जाता है codes of ethics, code of conduct, citizens charter, work culture, इस तरह के सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं। सो बेसिकली ये एक ऐसा टॉपिक टॉपिक है जो कि गुड गवर्नेंस से काफी मेल खाता है। इसी का एक एग्जाम्पल है जो आज हम केस स्टडी पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं red tapism के बारे में। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि red tapism जो शब्द है ये कहां से आया। बेसिकली red tapism का मतलब जो है वो एक इंग्लिश प्रैक्टिस थी। red tapism एक इंग्लिश प्रैक्टिस हुआ करती थी जहां पर जो सरकारी फाइल्स हुआ करती थी उन्हें इस तरह के लाल धागे से, लाल फीते से बांध कर रखा जाता था ताकि वो फाइल्स बिखर ना जाएं। होता ये था कि धीरे धीरे ये जो रेड टेप्ड फाइल्स थी इन्हें बांध तो दिया जाता था और लंबे समय के लिए इन्हें भुला दिया जाता था, बांध कर रख दिया जाता था, इन पे कोई कार्रवाई नहीं होती थी। यहीं से धीरे धीरे ये बदनाम होना शुरू हो गया सिस्टम, और आज की डेट में जो red tapism से मतलब निकाला जाता है वो केवल इस फीताशाही तक सीमित नहीं रह गया है। आज की डेट में red tapism को एक बहुत ही बड़ा और नेगेटिव मीनिंग मिल चुका है। बेसिकली आज की डेट में अगर हम red tapism को डिनोट करते हैं तो कैसे डिफाइन करते हैं? It is the practice of requiring the excessive paper work and tedious procedures before official action can be considered और कंप्लीटेड। सो आज की डेट में red tapism का मतलब क्या बन के रह गया कि बहुत ज़्यादा एक्सेसिव पेपर वर्क करना, बहुत ज़्यादा एक्सेसिव नियमों को बना देना और लोगों से ये उम्मीद करना कि उन्हें कोई भी सरकारी काम करवाने से पहले उन नियमों का पालन करना होगा, उसे हम red tapism कह देते हैं। red tapism जो है ये अपने आप में एक समस्या तो है ही, लेकिन ये दूसरी समस्याओं को भी जन्म देती है, जैसे कि करप्शन को सबसे ज़्यादा जन्म यहाँ से मिलता है। एक फाइल आप डीएम ऑफिस में गए, डीएम ऑफिस में आपने जाके शिकायत दर्ज कराई, वो शिकायत को ले तो लिया गया, उसे लाल फीते में बांध कर रख दिया गया, आपकी फाइल को रख दिया गया। अब आपको पता नहीं कि आपका नंबर कब आएगा या आपकी फाइल उस फाइल को कितना समय लगेगा डीएम के टेबल तक पहुंचने के लिए। होगा क्या? होगा ये कि उस अफसर का कोई प्यून होगा या उस अफसर ऑफिस में काम करने वाला कोई चपड़ासी या कोई भी ऐसा व्यक्ति आपसे आकर कुछ पैसे मांगेगा ताकि आपकी फाइल को थोड़ा सा और ज़्यादा स्पीड दी जा सके। आपकी फाइल जो कि अभी हो सकता है कि एक साल लग जाए, दो साल लग जाए, उसे किस तरह से एक दिन, दो दिन या एक महीने में डीएम तक पहुंचाया जा सकता है, उसके लिए पैसे मांगे जाते हैं।
ये इस, इस तरह से करप्शन को जन्म देता है, जैसे कि मैंने आपको कहा। एंड इसके अलावा ये आपकी जिंदगी को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीकों से इफेक्ट करता है। डायरेक्टली कैसे इफेक्ट करता है, तो जैसे मैंने आपको कहा कि आपने कोई अपना काम निकलवाना है, कोई आपका सर्टिफिकेट बनवाना है, या फिर आप कोई बिजनेस के लिए अप्लाई कर रहे हो, आप जाते हो, आपकी फाइल ले ले ली जाएगी, उसे फीते में बांध कर रख दिया जाएगा। कितना भी समय लग सकता है, you don't know, आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कितने महीने लग जाएंगे उस फाइल को पास होने में। इनडायरेक्टली कैसे आपको इफेक्ट करता है, देखिए हम सब नागरिक हैं भारत के, हमारे बेनिफिट के लिए हजारों स्कीम्स लाई जाती हैं। ये स्कीम्स को इम्प्लीमेंट होने में जो समय जाता है उसका जो सबसे प्रमुख कारण है वो भी red tapism ही है। आज के अपने इस एग्जाम्पल में या इस केस स्टडी में हम वो भी समझने वाले हैं। सो red tapism डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपकी जिंदगी को इफेक्ट कर रहा है, नेगेटिवली इफेक्ट करता ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इस पे पॉपुलर सीरीज भी आ चुकी है, आपने सब टीवी पे देखा होगा, ऑफिस ऑफिस करके एक सीरीज आया करती थी, मुसद्दी लाल और उनका जो ऑफिस ऑफिस करके ये सीरीज बनाया गया था उस समय, उसमें भी आप देखते हैं कि किस तरह से ऑफिस में आपकी फाइल आपके पेपर वर्क के लिए और आपकी फाइल को पास करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए रिश्वत मांगी जाती थी और इस व्यक्ति का स्ट्रगल वहां पर इसी से जुड़ा हुआ होता था कि किस तरह से उसका सरकारी ऑफिस में जो काम है उसे तेजी से करवाया जा सके। ये एक पूरा का पूरा सीरीज जो आप देखते हैं, ये ऑफिस ऑफिस का जो पुराना ऑफिस ऑफिस आया करता था वो red tapism से ही जुड़ी हुई थी। खैर आज के केस की बात करें तो आपने इस तरह के जो भी ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं, ये पिक्चर्स को अगर आपको देखना है रियल लाइफ में तो आप अपनी स्टेट में किसी भी जिले में डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस के बाहर चले जाइए, आपको सुबह सुबह इसी तरह की कुछ पिक्चर्स देखने को मिलेंगे। ये एक आम पिक्चर है एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस के बाहर की। हर सुबह कुछ इसी तरह का नज़ारा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस के बाहर देखने को मिलता है। हजारों लोग आते हैं, सैकड़ों लोग कह लीजिए, हजारों लोग हर दिन सुबह सुबह डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस के बाहर पहुंचते हैं अपनी ग्रीवेंसेस लेकर, अपनी शिकायतें लेकर, और वो इंतजार करते हैं कि कब साहब आएंगे, कब वो अपनी शिकायत उन साहब तक पहुंचा पाएंगे। होता क्या है? होता यह है कि जब साहब आते हैं तो उसके बाद घंटों का इंतजार करने के बाद उनको मौका मिलता है कि वो अपनी फाइल साहब के ऑफिस में पहुंचा सकें। सारा दिन वेस्ट हो जाता है, उनका जो कमाई करने का जो सारा दिन था, समय था, वो सब चला जाता है इसी प्रोसेस में। यानी कि शिकायत का निवारण तो पता नहीं कब होगा, लेकिन शिकायत जमा करवाने में ही आपका एक दिन ऑलरेडी खराब हो जाता है। अब दूसरी बात इंटरेस्टिंग जो है यहाँ पर, आपने शिकायत जमा करा दी, आपके साथ और भी सैकड़ों लोग हैं जो अपनी शिकायतें लेकर डीएम के ऑफिस में आए हुए हैं।
आपकी शिकायत के साथ उन सबकी शिकायत को भी डीएम का जो स्टाफ है वो कलेक्ट कर रहा है। अल्टीमेटली होगा ये कि उस दिन, एक ही दिन की जो फाइल्स होती हैं वो पाइल अप होकर इतना बड़ा बंडल बन जाता है कि ऑफिस का जो स्टाफ है उन्हें संभालना भी मुश्किल हो जाता है। अल्टीमेटली कुछ फाइलें वहीं पर रह जाती हैं, कुछ दब जाती हैं, कुछ गुम हो जाती हैं और इस प्रोसेस में आपने फाइल जमा तो करवाई थी कि इस उम्मीद में कि कभी सोल्यूशन होगा, लेकिन कई बार फाइल्स ही गायब हो जाती हैं, कई बार चूहे वगैरह उसे कुतर जाते हैं, कई बार ये पानी में गिर जाती हैं, कई बार आग लग जाती है। अल्टीमेटली आपका काम जो होना चाहिए था वो नहीं होता है। और ये लगभग लगभग भारत के हर जिले के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट ऑफिस की इस तरह की पिक्चर हमें देखने को मिलती है। और कुछ ऐसी ही पिक्चर सहरसा, जो कि बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है, ईस्टर्न बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है सहरसा, वहां के कलेक्ट्रेट ऑफिस के बाहर की भी देखने को मिलती रही है। सहरसा की अगर मैं बात करूं, so it is a district in the eastern Bihar, Kosi river के किनारे बसा हुआ ये डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ की पॉपुलेशन जो है वो लगभग आप देख रहे हैं 19 लाख की पॉपुलेशन है और लिटरेसी रेट की अगर हम बात करें तो लगभग 53% ही यहाँ पे लिटरेसी रेट है, यानी कि लगभग आधी जनता यहाँ पर पढ़ी लिखी है, आधी नहीं है। सो, सहरसा में एक डीएम आते हैं और उन डीएम ने सारी कहानी बदल कर रख दी। इन डीएम का नाम है आईएएस ऑफिसर मिस्टर आनंद शर्मा, जो कि जनवरी 2022 में सहरसा को एज अ डीएम ज्वाइन करते हैं। ये जो रिपोर्ट मैं अब आपके सामने लेकर आ रहा हूं या ये जो सक्सेस स्टोरी मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं, इसे द प्रिंट न्यूज़पेपर से लिया गया है। द प्रिंट ऑनलाइन एक अखबार है, वहां से मैंने इस स्टोरी को लिया है। तो मैं उनको भी क्रेडिट देना चाहूंगा कि उन्होंने इतनी अच्छी सक्सेसफुल स्टोरी हमारे सामने लेकर आए, जो कि मैं आज आपके साथ शेयर कर पा रहा हूं। नाउ सो जैसे कि मैंने आपको कहा, डीएम है जनवरी 2022 से सहरसा के, एंड उन्होंने, he is a 2013 batch IAS officer, और उन्होंने इस पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट की पिक्चर चेंज की। लेकिन ये पहला मौका नहीं है जहां पर मिस्टर आनंद शर्मा ने कुछ इस तरह का कमाल किया है। 2013 में वो आईएएस ऑफिसर अपॉइंट होते हैं और उसके बाद से जैसे ही वो फील्ड में आए हैं उन्होंने इस तरह के चेंजेस कई जगहों पर लेकर आए हैं। जैसे कि यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि सबसे पहले कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट जो कि पटना में है उसे उन्होंने पेपरलेस बनाया और वहां पर सारा काम जो है वो डिजिटाइज्ड वे में उन्होंने इंप्लीमेंट किया। So it was his first successful experiment जो कि कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट इन पटना में उन्होंने सबसे पहले किया। 2020 में ही उन्होंने यहां पर यह करके दिखाया। उसके बाद वो नेक्स्ट जाते हैं पटना रे, मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन में, उसके बाद urban development and housing department में। सो आप देखिए 2020 में उन्होंने कोऑपरेशन कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट पटना, उसके बाद मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन पटना वाली जो है वहां, और उसके बाद urban development and housing department. So 2020 और 2021 में ये दो वर्षों में इन्होंने तीन डिपार्टमेंट्स की कायाकल्प कर दी, दो वर्षों में तीन डिपार्टमेंट्स को इन्होंने डिजिटाइज कर दिया। This is the zeal, this is the focused mindset जो कि एक आईएएस ऑफिसर का होना चाहिए। उसको पता होना चाहिए कि वो क्या कर रहा है और किसी भी डिपार्टमेंट में जब वो जा रहा है तो किस तरह से अपनी छाप छोड़नी है। This is how it is done. So ये एक बहुत ही सक्सेसफुल एग्जाम्पल हमें इनका देखने को मिलता है। आज की डेट में अगर हम सहरसा की बात करें, बिहार का जो ये डिस्ट्रिक्ट है वो कंप्लीटली पेपरलेस हो चुका है and this is the first district in Bihar to be declared as completely paperless district या फिर डिजिटाइज्ड हो चुका है। और ये ऐसा पहला डिस्ट्रिक्ट है बिहार का जो कि इस तरह की उपाधि को प्राप्त किया है। ना ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है ये एक दिन में तो डेफिनेटली नहीं हुआ। जनवरी 2022 में इन्हें लाया गया डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के रूप में और लगभग 6 से 8 महीने का समय इन्हें लगा इस पूरे के पूरे प्रोसेस को इंप्लीमेंट करने में। इन्होंने क्या क्या किया, सो ही हिमसेल्फ एक्सप्लेन्स कि it takes time, training, brainstorming and changing the mindset and behaviour. So basically आज का जो टॉपिक है, हम अक्सर एथिक्स में भी पढ़ते हैं एटीट्यूड, हम अक्सर एथिक्स में पढ़ते हैं परसिवरेंस, अक्सर डिसिप्लिन की बात होती है। सो, उसी से जुड़ा हुआ ये एक सक्सेसफुल एग्जाम्पल है। किस तरह से आप ऑलरेडी 200 लोगों का जो स्टाफ है उसका माइंडसेट चेंज करते हो। यहां पर उन स्टाफ के भी कुछ यहां पर एग्जाम्पल्स देंगे, उन्होंने क्या-क्या बातें कही इनके इस इनिशिएटिव के बारे में, वो भी हम जानेंगे। सो बेसिकली इन्होंने जिस इनिशिएटिव को इंप्लीमेंट किया उसका नाम है द ई ऑफिस इनिशिएटिव। अक्सर आप जब यूपीएससी की तैयारी कर रहे होते हो तो आप एक चीज को समझ ही जाते हो और एग्जाम में भी लिख कर आते हो जब आपसे पूछा जाता है कि इस पर्टिकुलर समस्या का समाधान करने के लिए आप क्या करेंगे। सो आप वहां पर कहते हैं सर समस्या का समाधान करने के लिए हमें नई स्कीम लेकर आने की जरूरत नहीं है, already there are so many schemes, the requirement is कि हम उन स्कीम्स को अच्छे से इंप्लीमेंट करें, और वही इन्होंने यहां पर किया। इनके पास स्कीम ऑलरेडी 2013 में ये सिलेक्ट हुए हैं, 2009 में ऑलरेडी एक स्कीम आई हुई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की यूपीए गवर्नमेंट के दौरान पे, वो थी ई ऑफिस इनिशिएटिव। अब ये ई ऑफिस इनिशिएटिव को जरूरत थी इंप्लीमेंट करने की और इंप्लीमेंट करके दिखाया इन ऑफिसर ने, जिनका नाम हम अभी देख कर आए हैं। नाउ सो ये ई ऑफिस इनिशिएटिव 2009 में आया था और 2009 से अब 2022 में हम देख रहे हैं सहरसा डिस्ट्रिक्ट जो है बिहार का, वहां पे इंप्लीमेंट हुआ। इससे पहले भी दो चार ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं भारत के जहां पर ये इनिशिएटिव को अच्छे से इंप्लीमेंट किया गया, जैसे कि हम इडुक्की डिस्ट्रिक्ट देखते हैं केरला का, जो कि 2012 में ही पेपरलेस बना, हैदराबाद 2016 में पेपरलेस बना, इसी तरह से महाराष्ट्र में एक दो डिस्ट्रिक्ट हैं जो कि पेपरलेस ऑलरेडी बन चुके हैं। बट बिहार जैसी स्टेट में जहां पर एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट लगभग जहां पे 50% पॉपुलेशन आप कह रहे हैं कि इलिटरेट है, पढ़ी लिखी है ही नहीं, वहां पर इस तरह का इनिशिएटिव इंप्लीमेंट करना अपने आप में बहुत बड़ा यहां पर अचीवमेंट बन जाता है। ना जब ये इनिशिएटिव इंप्लीमेंट नहीं हुआ था, यानी कि हम बात कर रहे हैं जनवरी 2022 से पहले की, तो एक्चुअल में होता क्या था? जनवरी 2022 से पहले एक्चुअल में यहाँ ये होता था कि जो भी फाइल्स एक दिन में डीएम ऑफिस में आती थी उन सबको शाम को बंडल बनाया जाता था उन सबका, एंड स्कूटी पे उन फाइल्स को ले जाया जाता था डीएम साहब के आवास पर। वहां पर एक गोपनीय कमरे में उन्हें रखा जाता था ताकि डीएम साहब शाम को उन फाइल्स को पढ़ पाएं और उन पे अपना फैसला ले पाएं। Now it becomes very much difficult for a DM to separately take up each file और उसे पढ़ें और उसे इम्प्लीमेंट करें या उसे पास करें। सो अल्टीमेटली यहाँ पर यही होता था कि स्कूटी के ऊपर उन फाइल्स को लेकर जाया जाता था कलेक्ट्रेट ऑफिस से डीएम के रेजिडेंस पे। इस पूरे प्रोसेस में एक तो बहुत ज़्यादा वक्त ज़ाया होता था, हो सकता है आज की फाइल आज ना पहुंच पाई हो, तीन दिन बाद पहुंच रही हो, इस तरह से वक्त ज़ाया होता है। और डीएम के पास भी इतना समय आप नहीं उससे एक्सपेक्ट कर सकते कि सारा दिन वो ऑफिस में भी काम कर रहे हैं, उसके बाद वो घर जाकर एक एक फाइल को खोलकर और उसे पास कर रहे हैं। सो बेसिकली यहाँ पर एक तो समय बहुत ज़्यादा ज़ाया होता था, दूसरा करप्शन का स्कोप बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था, ह्यूमन इंटरफेरेंस का स्कोप जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आपने मुसद्दीलाल का जिस सीरीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, अगर वो देखा हो तो उसमें भी आप देखते हैं कि किस तरह से जो ऑफिस के ही लोग होते हैं वो आपसे फाइल आगे बढ़ाने के भी पैसे मांग सकते हैं, ऊपर रखने के भी पैसे मांग सकते हैं, फाइल को गायब करने के भी पैसे ले सकते हैं। सो बेसिकली ह्यूमन इंटरफेरेंस का जो स्कोप था वो यहाँ पर बढ़ जाता था। ऐसे में समय और बहुत सारा यहाँ पर करप्शन का स्कोप जैसे कि हमने कहा वो होता था। अब इसी को चेंज किया गया। चेंज कैसे किया गया वो अब हम जानेंगे। Now so he says that policy in the department and implementation in the hinterland. उन्होंने कहा कि देखिए, he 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 was very much aware कि उन्होंने जो ऑलरेडी पटना में जो इनिशिएटिव्स लिए हैं वो एक डिपार्टमेंट के रूप में लिए या डिपार्टमेंट में लिए, जहां पर सभी लोग जो हैं, सभी कर्मचारी जो हैं वो सिर्फ डिपार्टमेंट का काम कर रहे हैं, जनता से इतना ज़्यादा उनका कुछ इंटरेक्शन नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा कि असली चैलेंज कब आता है? असली चैलेंज ही सेज कि तब आता है जब कोई इंप्लीमेंट किया जाने वाला जो स्कीम है या जो इंप्लीमेंट की जाने वाली स्कीम है वो हम धरातल पर करते हैं, आम जनता से जब जुड़ी हुई इंप्लीमेंटेशन होती है वहां सबसे बड़ी दिक्कत आती है। This is what he agrees to. इनका कहना है कि it is not an easy task to overhaul the system that has been in place for decades, all the staff were used to it. So basically जो पुराना सिस्टम था कि एक फाइल आई, टेंजिबल है, फाइल आप देख पा रहे हैं, उसे टच कर पा रहे हैं, उसे पढ़ पा रहे हैं, एक फाइल आई, उसे आपने उठाया, फीताशाही में बंद किया, उसके बाद उसे प्रोसेस करने के लिए भेजा, ये पुराना सिस्टम है, सदियों से चलता आ रहा है। और इस सिस्टम से हटने में लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ है, चाहे वो आम जनता है या फिर स्टाफ है। सो, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ स्टाफ को, जो यंगस्टर्स हैं, उनको सबसे पहले पकड़ा और सबसे पहले उनके साथ बातचीत शुरू की कि किस तरह से इसको हम डिजिटाइज कर सकते हैं, इस पूरे सिस्टम को बदल सकते हैं।
यंगस्टर्स को अपनी टीम का हिस्सा बनाना ये इनकी पहली जीत है, जो कि ये कहते हैं कि जो यंगस्टर्स हैं मेरे डिपार्टमेंट में जो काम करने वाले जो यंगस्टर्स थे, जो कि डिजिटल माइंडसेट के साथ या डिजिटल माइंडसेट के या बेंट के साथ थे, उनको मैंने उठाया और उनके साथ सबसे पहले इस पूरे इशू पे काम करना शुरू किया। उसके बाद इन्होंने कहा कि रेजिस्टेंस आती है, जैसे कि हम कहते हैं ना, first they will resist you and then they will join you, मतलब सबसे पहले वो आपको रेजिस्ट करेंगे, लेकिन अगर आप डिटरमाइंड हैं, अगर आप परसिवरेंस में विश्वास रखते हैं, अगर आप अपने पथ को पकड़कर चलते रहते हैं, दृढ़ता से चलते रहते हैं, तो आपको जो रेजिस्ट कर रहे हैं वो आपके साथ मिल जाते हैं, और वो हमें यहाँ पर देखने को मिला। ऐसा ही एग्जाम्पल इन्होंने दिया कि किस तरह से इनिशियली जो इनके कलेक्ट्रेट का स्टाफ था वो उस इनिशिएटिव को अडॉप्ट करने में हेजिस्टेंट था। उन्होंने कहा कि 10 फरवरी जो है वो एक टर्निंग पॉइंट बनता है इनके पूरे ऑफिस के उसमें, क्योंकि 10 फरवरी को पहली फाइल जो है वो ई फाइल बनाई गई या पहली फाइल को जो है ई फाइल के तौर पर प्रोसेस किया गया। So he said that the again उनका जो स्टाफ है वो भी इस बात को मानता है कि sir change the entire system, now everyone from the staff to officer is working on computers और लैपटॉप। सो बेसिकली किस तरह से इन्होंने एक परसिवरेंस से ये सारा बदलाव लेकर आए। Now changing the mindset, bringing the efficiency. So basically क्या हमें यहाँ पे देखने को मिलता है? सो, यहाँ पर uh, इन्होंने कहा कि we can give resources, computers, printers, but until the people are willing to change their minds, changes will be will not be possible. So ये चीज तो हम uh, स्वच्छ भारत अभियान में भी देख चुके हैं, जहां पर हमने देखा कि 1970 के दशक से ही लोगों को पैसा दिया जा रहा था, लोगों के घरों में टॉयलेट्स वगैरह बनवाए जा रहे थे, लेकिन ओडीएफ की तरफ हम अब बढ़ना शुरू हुए हैं, 2014 के बाद से बढ़ना शुरू हुए हैं। उसका कारण यह है कि सिर्फ रिसोर्सेज दे देने से या सिर्फ पैसा दे देने से लोगों के बिहेवियर में बदलाव नहीं आ जाएगा। सो जब हम एटीट्यूड की बात करते हैं, जब हम एथिक्स में भी एटीट्यूड की बात करते हैं, तो वही हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि किस तरह से लोगों को रिसोर्सेज देने के साथ साथ उनका जो रवैया है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के प्रति वो बदलना जरूरी है। और यही इन्होंने यहाँ पर किया कि सिर्फ रिसोर्सेज दे देने से, कंप्यूटर्स या प्रिंटर्स दे देने से मेरे स्टाफ में बदलाव नहीं आ जाएगा, उनके बिहेवियर में बदलाव नहीं आएगा। करना क्या है? करना यह है कि उनका एटीट्यूड चेंज करना है टुवर्ड्स this topic. सो उन्होंने उसके लिए ट्रेनिंग शुरू की, और जब ट्रेनिंग भी शुरू कर रहे थे वो अपने स्टाफ को जब वो ट्रेनिंग भी दे रहे थे, तब भी ही रियलाइज्ड कि सिर्फ पेशेंस ही एक ऐसा औजार है, एक ऐसा टूल है जिसके जरिए मैं अपने स्टाफ को चेंज कर सकता हूं। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको कहा कि जब भी आप कोई इनिशिएटिव लेते हो तो रेजिस्टेंस आती है, रेजिस्टेंस आना नेचुरल है और वहां पर पेशेंस काम आती है। एक एग्जाम्पल इन्होंने दिया कि एक ऐसा एम्प्लॉय था इनका, एक क्लर्क था जो कि रिटायरमेंट के काफी नजदीक था। अब रिटायरमेंट के जब नज़दीक कोई स्टाफ मेंबर पहुंच जाता है तो उसको थोड़ा सा वो रिलैक्स्ड भी हो जाता है और उसका माइंडसेट भी बिल्कुल पुराना होता है जो 40 साल से वो माइंडसेट लेके चल रहा था वही लेकर चलता है। सो, वो जो क्लर्क रिटायर होने वाला था उसने कहा कि it is not possible for us to use a computer at this age. Sir 60 साल के हो गए, अब हमारे लिए कंप्यूटर नहीं है, हम इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। शर्मा ने कहा कि एक बार शुरू तो करें, आप कहते हैं कि एक बार शुरू तो करें, आप कहीं पे अटकेंगे तो मैं आपकी सहायता के लिए वहां पे खुद खड़ा हो जाऊं। सो बेसिकली आपको हौसला बढ़ाना पड़ता है, अपने स्टाफ का भी हौसला बढ़ाना पड़ता है कि भाई एक बार शुरू करो, उसके बाद हम हैं। एंड he said कि I was not angry because his concern was genuine. Sharma ji कह रहे हैं कि मुझे पता है कि वो जो स्टाफ बात कर रहा है कि 60 साल की उम्र में अब हमारे लिए कंप्यूटर चलाना पॉसिबल नहीं है, उनका भी कंसर्न जेन्युइन है, क्योंकि अगेन 40 साल से आप जिस सिस्टम को लेके चल रहे हैं एकदम से आप चाहें उसे बदल दें, ये भी थोड़ा सा कठिन हो जाता है। सो, यहाँ पर पेशेंस काम आती है। जब आप एक आईएएस ऑफिसर होते हैं, किस तरह से आपको पेशेंस दिखानी होती है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। अल्टीमेटली पेशेंस का रिजल्ट मिलता है बॉस। आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या कुछ भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, पेशेंस का रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और वो इनके केस में भी देखने को मिला, जहां पर एक एम्प्लॉय कहते हैं that everything is on track and we are happy to get rid of the paper. So अभी उनके एम्प्लॉयज का ये कहना है कि अब सब कुछ ट्रैक पे है और पेपर से हम मुक्ति पा चुके हैं। अब होता क्या है, now how does it system work, किस तरह से अब सिस्टम काम करता है। तो सबसे पहले तो जितने भी एक्टिव फाइल्स हैं, जितने भी एक्टिव केसेस हैं, उन सबको स्कैन किया जा रहा है। सो, लगभग 4 लाख ऐसे पेजेस हैं जिन्हें स्कैन किया जा रहा है एट अ कॉस्ट ऑफ 34 पैसा पर पेज, और ऐसे में 6103 फाइल्स को कंपाइल किया गया। सो 4 लाख पेजेस को कंपाइल स्कैन करके 6000 से ज्यादा फाइल्स बनाई गई हैं और उन 6000 फाइल्स को बनाकर उनके ऊपर प्रोसेसिंग की जा रही है, उनके, उनके ऊपर डिसीजन लिए जा रहे हैं। साथ ही में अब होता क्या है कि जो भी लेटर कलेक्ट्रेट में आता है या जो भी फाइल कलेक्ट्रेट में आती है, सबसे पहले उसे क्या कर लिया जाता है, उसे स्कैन कर लिया जाता है। ऐसे में जो आम जनता है उनमें भी एक तसल्ली आती है कि क्योंकि अब हमारी फाइल स्कैन हो गई है, वो एक डिजिटाइज्ड वे में कंप्यूटर का हिस्सा बन चुकी है, तो अब वो गुम नहीं होगी, देर सवेर उस पर कार्रवाई हो ही जाएगी। So this is the first step जहां पर फाइल को स्कैन कर लिया गया और आम जनता को भी हौसला हो गया कि अब हमारी फाइल गुम नहीं होगी। उसके बाद अब हमें चेंजेस किस तरह से देखने को मिल रहे हैं, फैक्ट्स में इन्होंने बताया, इस अखबार की रिपोर्ट ने फैक्ट्स में भी बताया कि किस तरह से चेंजेस देखने को मिलते हैं। कहते हैं now on an average 27 files are disposed of every day, 27 files को एक दिन में डिस्पोज ऑफ किया जाता है। एंड इससे पहले जो 27 फाइल हुआ करती थी जब पेपर इरा हुआ करता था, उन्हें डिस्पोज ऑफ करने में 3 से 4 दिन लगते थे, यानी कि 3 से 4 दिन में होने वाला काम अब एक दिन में हो रहा है। सो ऑलमोस्ट 400% का यहां पर एफिशिएंसी रेट हमें देखने को मिल रहा है। कहता है जी it is not just saving the government's time but also money, but also slowly instilling the faith in the public. We transfer file to the department with the click of a button. So basically इनका अब यहां पर आप समझ ही सकते हैं कि कितनी तेजी से काम हो रहा है और उससे गवर्नमेंट का पैसा, गवर्नमेंट का समय, सरकारी ऑफिसर्स का समय एंड आम जनता का विश्वास बन रहा है इस डिपार्टमेंट में या पब्लिक का इसमें आ रहा है। सो uh, कुछ और यहाँ पर डेटा है। फर्स्ट मार्च से थर्टी फर्स्ट अगस्त 2022 में कहता है जी 4000 फाइल्स हमने प्रोसेस की, और अगर हम सेम टाइम पीरियड की एक वर्ष पहले की बात करें तो लगभग 1100 फाइल्स हमने यहां पर डिस्पोज ऑफ की। सो अगेन डेटा बार बार आपको कह रहा है कि लगभग 400% का एफिशिएंसी रेट जो है आ गया है सिर्फ एक इनिशिएटिव लेकर आने से, और आम जनता का जो विश्वास बढ़ा है उसकी तो कोई यहां पर गिनती नहीं की जा सकती। Now step towards good governance, अक्सर हम बात करते हैं गुड गवर्नेंस की, तो अभी मैंने आपको सिलेबस में भी दिखाया कि किस तरह से गुड गवर्नेंस की बात की गई है। ऑलराइट, सो एथिक्स का ये जो सिलेबस है इसका भी जो है probity in governance and good governance इसका टॉपिक का नाम है। सो गुड गवर्नेंस किस तरह से यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है उसका एग्जाम्पल आप जो है यूज करके आ सकते हैं exam में भी। सो, यहाँ पर शर्मा का जो कहना है वो ये कि digitisation has helped the officer bring efficiency, transparency and accountability. सबसे पहले तो एफिशिएंसी आई, हमने कहा कि 400% तक की एफिशिएंसी आई। फिर ट्रांसपेरेंसी आई, क्योंकि एक बार फाइल डिजिटाइज हो गई उसके बाद वो सरकारी रिकॉर्ड्स का ऑनलाइन हिस्सा हो गई और वो फाइल हर कोई एक्सेस कर सकता है। एंड फिर अकाउंटेबिलिटी आई, अब कोई ऑफिसर अगर किसी फाइल को दबाकर बैठता है, इसकी रिपोर्ट डायरेक्ट डीएम तक होती है। डीएम को पता है कि कौन से प्रोसेस में या कौन से स्टेप पे वो फाइल अटकी हुई है और डीएम उस ऑफिसर से जवाब तलब कर सकते हैं। दूसरा ये कहते हैं कि from his laptop he can track the movement of each and every file and see where it is getting held up and there is no crack in the system. So again जैसे कि मैंने कहा कि कहां पर फाइल रुक रही है, किस ऑफिसर के फाइल के पास फाइल रुक रही है, उसे वो अब ट्रैक कर सकते हैं। Since the file are processed within a day, it has increased employees productivity again. So क्योंकि फाइल्स को प्रोसेस करने की स्पीड बढ़ गई है, 27 फाइल्स का हमने अभी एग्जांपल लिया, सो एम्प्लॉइज की जो प्रोडक्टिविटी है वो भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली बढ़ती है और जो गवर्नमेंट के वेलफेयर प्रोग्राम्स थे या वेलफेयर स्कीम्स थी उनको भी अब जल्दी से जल्दी अप्रूवल मिल जाता है और वो भी जल्दी से जल्दी इंप्लीमेंट होते हैं। इसी के साथ साथ अकाउंटेबिलिटी भी आ जाती है। अकाउंटेबिलिटी कैसे? क्योंकि अगेन जैसे कि हमने कहा कि अगर फाइल अटकती है तो उससे सवाल किया जा सकता है कि भाई वो फाइल क्यों अटक रही है और इतने दिन हो गए क्यों वहां पर समय लग रहा है। लोगों का क्या रिएक्शन है? देखिए लोग भी इस पूरे इनिशिएटिव से खुश हैं। यहां पर इसी रिपोर्ट में दो विलेजर्स का जिक्र किया गया था, राजकुमार एंड उमेश चौधरी, जो कि 40 किलोमीटर दूर से यहां पर अपनी दरख्वास्त लेकर आए थे डीएम साहब के ऑफिस में। और उनका क्या कहना था, कहते जी unlike before this time we saw the files are getting scanned which boosted our confidence and that it won't get lost anywhere. So जो ग्रामीण हैं, जो विलेजर्स हैं, जो अपनी शिकायत लेकर आ रहे हैं डीएम के पास, उनका भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है, क्योंकि वो अपने सामने देख रहा है कि उसकी फाइल को स्कैन किया जा रहा है और स्कैन करके सेव किया जा रहा है। अल्टीमेटली उसको भी ये विश्वास हो जाता है कि अब हमारा जो समाधान है वो हो जाएगा, क्योंकि फाइल के जलने के, फाइल के चूहों के द्वारा कुतरे जाने के, फाइल के जो है डूब जाने के, पानी में बाढ़ वगैरह में डूब जाने के जो चांसेस होते थे वो अब, या फिर गुम हो जाने के, वो अब खत्म हो गए हैं। सो, इस तरह से आप देख रहे हैं कि एक इनिशिएटिव, एक इंप्लीमेंटेशन बेसिकली, वो भी एक एग्जिस्टिंग इनिशिएटिव की इंप्लीमेंटेशन किस तरह से चेंज ला सकती है। 400% तक की एफिशिएंसी हम इस केस में देख रहे हैं और किस तरह से गुड गवर्नेंस की तरफ एक बहुत ही अहम और मजबूत कदम साबित हो सकती है, वो हमने यहाँ पर देखा। मिस्टर आनंद शर्मा आईएएस 2013 बैच के बिहार कैडर के, उनको इस इनिशिएटिव के लिए बहुत सारी बधाई। आई होप कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा एंड इसी तरह के सेशंस के लिए दोबारा हम आपके साथ मिलेंगे। And till then thank you and have a great day ahead. मैं आपको बस ये बता दूं कि ये जो पीपीटीज़ हैं, अगेन आप टेलीग्राम के इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं एंड वहाँ से ये पीपीटीज़ डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही में अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे 9th live foundation batch को ज्वाइन कर सकते हैं। अगले सेशन में फिर एक बार मिलेंगे दोस्तों। Till then thank you and have a great day ahead.